के लिए अपने मुल्क को ही बेच देते हैं। वेल आज के इस वीडियो में मैं आपको अपने ईमान और मुल्क को बेचकर बदनाम करने वाले गद्दार तरीन पाकिस्तानियों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू
अस्सलामुअलैकुम गाइस, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। गाइस आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है जिस पर रिएक्शन दूंगी। उसका टाइटल है Most Hated People In Pakistan Ghaddar। जी हाँ, चैनल का नाम है हैदर टीवी। लेकिन वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को लाइक share subscribe ज़रूर करिएगा, बहुत मेहरबानी होगी। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं।
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया का हर इंसान अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। ऑफ कोर्स इंसान जहां पर पैदा होता है उस जगह से कुदरती लगाव हो जाता है, लेकिन कुछ लोग इतने गद्दार होते हैं कि चंद टकों के लिए अपने मुल्क को ही बेच देते हैं। वेल आज के इस वीडियो में मैं आपको अपने ईमान और मुल्क को बेचकर बदनाम करने वाले गद्दार तरीन पाकिस्तानियों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। अदनान समी। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग फेमस सिंगर अदनान समी को जानते होंगे। कहने को तो ये एक पाकिस्तानी सिंगर है, लेकिन इसने भी पाकिस्तान से गद्दारी करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इसे शुरू से ही सिंगिंग करने का शौक था, लेकिन ये पाकिस्तान में रहकर सिंगिंग करने की बजाय इंडिया में चला गया। क्योंकि एक पाकिस्तानी सिंगर था, इसलिए इंडिया जाने के बावजूद भी पाकिस्तानी अवाम ने इसे काफी ज्यादा सपोर्ट किया, जिससे इसे काफी फेम मिला। असल में ये इंडिया में विजिटर वीजा लेकर गया था, इसलिए काफी सालों तक ये इंडिया के तरले करके अपना वीजा एक्सटेंड करवाता रहा। खैर 2015 में जब मोदी की हुकूमत आई तो इसने इंडियन नेशनैलिटी के लिए अप्लाई कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस शैम्पू ने इंडिया से अपनी वफादारी साबित करने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ तरह तरह की बातें बकना शुरू कर दी। इंडियन गवर्नमेंट ने इसे पाकिस्तान से गद्दारी के एजाज में इंडियन नेशनैलिटी तो दे दी, लेकिन जब भी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान कोई तनाज़ा बनता है तो इस बेचारे को सबसे पहले शक की निगाह से देखा जाता है और इसे अपनी सफाई देने के लिए जगह जगह पाकिस्तान के खिलाफ बातें करनी पड़ती हैं ताकि ये साबित कर सके कि ये इंडिया का वफादार है। इससे बड़ी जिल्लत और भला क्या हो सकती है।
अगर मैं अपने मुल्क का अगर मैं प्यार का इजहार करता हूँ कि I love India, तो उनको वहाँ पे तकलीफ होती है कि भाई why do you love India. दूसरे बॉर्डर की दूसरी तरफ बड़ी तकलीफ हुई है कि मैं इंडियन सिटीजन बना हूँ।
तारक फातेह। दोस्तों, तारक फातेह का शुमार पाकिस्तान के उन मुनाफिक लोगों में होता है जो खुद को कहते तो मुसलमान हैं, लेकिन असल में वही इस्लाम के बहुत बड़े दुश्मन हैं।
हम्म, इनका नाम सुने हैं।
ये शख्स न सिर्फ मुल्क का गद्दार है बल्कि इस्लाम का भी बहुत बड़ा मुजरिम है। ये एक जर्नलिस्ट और राइटर था। 1970 में इसने कराची के एक न्यूज़पेपर कराची सन में काम करना स्टार्ट किया। फिर 1972 में इसे पाकिस्तान टेलीविजन का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बना दिया गया। लेकिन क्योंकि ये अपने मुल्क का दुश्मन था, इसलिए इसने स्टूडेंट्स को इस्लाम और पाकिस्तान के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। जब ज़ियाउल हक का दौर चल रहा था तो एक नहीं बल्कि दो बार ये बेनकाब हुआ और इसे गद्दारी के इल्जाम में जेल भी भेजा गया। जेल से निकलने के बाद ये शख्स सऊदी अरब चला गया और वहां जाकर इसने कनाडा की इमिग्रेशन अप्लाई कर दी और कनाडा शिफ्ट हो गया। लेकिन पाकिस्तान से जाने के बाद भी ये पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करना बंद नहीं हुआ। इवन कुछ अरसे पहले ये शख्स इंडिया गया और वहां भी इसने कई एक्टिविस्ट्स के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ काफी प्रोपेगेंडे किए। ये शैम्पू आए दिन पाकिस्तान से अपनी नफरत का इजहार करता रहता है, लेकिन कुत्ता जब किसी गाड़ी के पीछे भागता है तो सिर्फ अपना ही नुकसान करता है। सो इसकी बातों का किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन बहरहाल अगर ये किसी पाकिस्तानी के हाथ लग गया तो इसका सॉफ्टवेयर जरूर अपडेट हो जाएगा।
ना ना ये हिजाब मर्दों के लिए भी है ना।
आपको अच्छा, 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 ठीक।
हाँ, तो अब देखिए मैं यूँ करके फिर मैं यूँ कर आप अपनी निगाहें कम कर लीजिए हुज़ूर।
अच्छा, अच्छा, हाँ, वो लिखा है ना वो सूरत चौबीसवीं सूरत की तीसवीं आया के आदमियों को अपनी नज़रें नीची रखनी चाहिए।
गिनती नहीं आती हमें स्कूल में।
नीची रखूंगा तो बात कैसे करूंगा हुजूर से?
Pakistan Army is getting a tremendous amount of donations from the world in the name of Kashmir. The day that subject is resolved, those donations will stop coming.
Pakistan मुल्क नहीं है सर, पाकिस्तान आपके साथ एक लतीफ़ा हुआ है। उनको पाकिस्तान बनाना था तो नेपाल के कहीं सरहदों पे बना लेते। तो पाकिस्तान तो is an acronym, Pakistan मुल्क तो नहीं है, पाकिस्तान तो एक जहनीत है।
अल्ताफ़ हुसैन। दोस्तों अल्ताफ़ हुसैन को कौन नहीं जानता, ये एक मशहूर पॉलिटिशियन और एम क्यू एम का फाउंडर था। अल्लाह ताला ने इस इंसान को बहुत इज्जत और शोहरत से नवाजा था। ख़ास तौर पर कराची में तो इसके नाम का सिक्का चलता था। इवन कराची के लोग अल्ताफ़ हुसैन को इतना चाहते थे कि इसके एक इशारे पर पूरा शहर बंद हो जाता था। लेकिन अफसोस इसे ये इज्जत रास नहीं आई। ये इतना बड़ा गद्दार निकला कि इसने लोगों के अंधे एतमाद का फायदा उठाना शुरू कर दिया। इसने लोगों का इस्तेमाल करके सियासत में अपनी जगह बनाई और फिर इन लोगों को दूध से मक्खी की तरह निकाल दिया। जब आहिस्ता आहिस्ता इसके पोल खुलना शुरू हुए तो अवाम ने इसे नफरत करना शुरू कर दी। जब इसने देखा कि पाकिस्तान की अवाम इसके खिलाफ हो रही है तो ये फौरन चला गया और वहां जाकर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे करना शुरू कर दिए। पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इसे गद्दार करार दे दिया और इसकी पाकिस्तान आने पर पाबंदी लगा दी। पाकिस्तान से दफा होने के बाद भी इसे सुकून नहीं आ रहा था। ये लंदन गया और वहां बैठकर इसने पाकिस्तान में दहशतगर्दी, टारगेट किलिंग, मर्डर्स और इस तरह के दूसरे फसादात फैलाना शुरू कर दिए। इवन आज भी ये जगह जगह पाकिस्तानी फौज और हुकूमत के खिलाफ बकवास करता हुआ नजर आता है। वेल, इससे बड़ी गद्दारी और भला क्या हो सकती है।
सारे जहां से अच्छा दोस्तां हमारा हमारा।
पाकिस्तान पूरी दुनिया के लिए एक नासूर है। पाकिस्तान दुनिया के लिए एक अजाब है। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद।
हुसैन हक्कानी। दोस्तों ये जो शख्स आप देख रहे हैं ये पाकिस्तान के सबसे नामूर गद्दारों में से एक है। ये एक जर्नलिस्ट, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और फॉर्मर पाकिस्तानी एम्बेसडर था।
इसने सियासत में उस वक्त कदम रखा जब ज़ियाउल हक का दौर चल रहा था। पहले एक जर्नलिस्ट था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसने पॉलिटिक्स में इतने कदम जमा लिए कि जब उन्नीस सौ नब्बे में नून लीग की हुकूमत आई और नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बना तो ये नवाज शरीफ का स्पेशल असिस्टेंट बन गया था। इस शख्स की गद्दारी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि तीन साल तक ये नून लीग के नारे लगाता रहा, लेकिन जैसे ही उन्नीस सौ तिरानवे के इलेक्शन में नवाज शरीफ हारा और बेनज़ीर भुट्टो जीती तो ये गिरगिट की तरह रंग बदलता हुआ पीपल्स पार्टी में शामिल हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसने पीपल्स पार्टी की इतनी खुशामद की कि आसिफ अली जरदारी ने इसे ना सिर्फ अपनी पार्टी का स्पोक पर्सन बना दिया बल्कि हाउस बिल्डिंग फाइनेंस का भी चेयरमैन बन गया। इसके बाद इसे श्रीलंका में पाकिस्तानी सफीर के तौर पर तैनात कर दिया गया। फिर 2008 में ये अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसडर बन गया। जब ये अमेरिका में गया तो वहां जाकर अंग्रेजों को खुश करने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ बकना शुरू कर दिया। पहले इस गद्दार ने अमरीकियों के सामने पाकिस्तान को गालियां दी, फिर पाकिस्तान के खिलाफ एक किताब लिखी जिसका नाम Pakistan between mosque and military था। बुक में इसने पाकिस्तान फौज और इस्लाम दोनों के खिलाफ बहुत ही गलत अल्फाज लिखे थे। इसने हर वो काम किया जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंच सकता था। आखिरकार इस गद्दार को पाकिस्तान से निकाल दिया गया और अब ये अमेरिका के तलवे चाटता है। मारवी सरमद। दोस्तों, मेरा जिस्म और मेरी मर्जी का नारा तो आप सबने सुना ही होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये वाहियात नारा शुरू करने वाली औरत असल में है कौन? इसका नाम मारवी सरमद है और ये इस वक्त पाकिस्तान में बेहयाई फैलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। ये एक जर्नलिस्ट और सोशल डेमोक्रेट है। ये औरतों के हकूक के नाम पर पाकिस्तानी औरतों में खुलेआम बेहयाई फैला रही है। इसने सबसे पहले अपने नेटवर्क के जरिए पाकिस्तानी औरतों में मगरबी कल्चर फैलाने की कोशिश की। ये इन्हें अंग्रेजों का लिबास और तौर तरीके अपनाने की तरगीब देती और पर्दा करने से मना कर दी थी। इसका कहना था कि पाकिस्तान के मर्दों ने जानबूझकर औरतों को बुरके में कैद कर रखा है, हालांकि इन्हें पर्दा करने की कोई जरूरत नहीं है। और सदके जाऊं, हमारी इस्लामी बहनें इतनी अकलमंद हैं कि इसकी बातों में आकर इस्लाम के असूलों तक को भूल गईं और मेरा जिस्म मेरी मर्जी के बैनर लेकर सड़कों पर निकल आईं। इसकी जाहिलाना बातों में आकर पता नहीं कितनी औरतों ने अपने हंसते खेलते घर उजाड़ दिए और अपनी जिंदगियां बर्बाद कर लीं। ये औरत इतनी वाहियात है कि इसने लाइव टीवी पर दीनी रहनुमाओं से भी बदतमीजी की। बेसिकली ये पाकिस्तान से इस्लाम के पर्दे वाले कानून को खत्म करके औरतों को बेपर्दा करने के चक्कर में लगी हुई है। अब इससे बड़ी हमाकत और भला क्या हो सकती है। कमर जावेद बाजवा। दोस्तों, बाजवा को कौन नहीं जानता। ये शख्स पहले ही बहुत फेमस था, लेकिन बाद में इसके करतूतों ने इसे और ज्यादा मशहूर कर दिया। ये पाकिस्तान की आर्मी का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रह चुका है। कहने को तो ये एक मुहिब्बे वतन था, लेकिन गद्दारी की जितनी हदें इसने क्रॉस की इतनी शायद ही किसी ने और की होंगी। इसने पाकिस्तान से पैसा लूट लूट कर अपने पूरे खानदान को अरबपति बना दिया। 2016 तक इस शख्स के पास कोई खास एसेट्स नहीं थे और ये भी एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहा था, लेकिन सिर्फ छह साल के अंदर एकदम से इसके पैसे इतने ज्यादा बढ़ गए कि आम इंसान इसके बारे में सोच भी नहीं सकता। 2021 में इसकी बेगम आयशा अमजद दो अरब रुपए की मालिक बन गई। इसकी बेगम के नाम पर बेशुमार प्लाजे, प्लॉट्स और हाउसेस भी निकल आए। यहाँ तक कि इसके पास करोड़ों के बॉन्ड्स और फॉरेन करेंसी कैश में मौजूद थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसकी बहू महानूर साबर भी कुछ कम नहीं निकली। जब इसके एसेट्स को काउंट किया गया तो इसकी बहू के पास एक हजार दो सौ इकहत्तर मिलियन के एसेट्स मौजूद थे। हालांकि 2018 तक इसके नाम पर भी कुछ नहीं था, लेकिन जैसे ही इसकी शादी कमर बाजवा के बेटे से हुई ये रातों रात मालामाल हो गई। इवन बाजवा के काफी और भी फैमिली मेंबर्स अचानक से अमीर हो गए। इन्होंने इंटरनेशनल बिजनेस स्टार्ट कर दिए और बाहर के मुल्कों में प्रॉपर्टीज भी खरीद ली। सोचने की बात यह है कि कोई बंदा पाकिस्तान जैसे स्ट्रगलिंग और कर्जों में डूबे हुए मुल्क में रहकर इतना अमीर कैसे हो सकता है। इसके अलावा साइफर और रिजीम चेंज के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। बेसिकली पाकिस्तान की सरहदों के इस मुहाफिज ने ही अपने मुल्क को बेच दिया। ऐसे लोगों को सच में डूब मरना चाहिए।
गाइस ये तो सोचने वाली बात है कि पाकिस्तान जैसा देश जो कर्जे में खुद डूबा हुआ, वहाँ के रहने वाले लोग इतने अमीर कैसे? पाकिस्तान से ज़्यादा अमीर तो वहाँ के रहने वाले लोग, वो सही बात है, इतने गद्दार अगर किसी देश में निकल जाएं तो उस देश का क्या हाल होगा। जिस देश में जिस प्लेट में खाया उसी में छेद किया, ये वही वाली हाल है कि पाकिस्तान के जितने लोग अच्छे अच्छे जो लोग थे वो तो गद्दारी करके चले गए, देशद्रोही बन गए, वो तो बाहर निकल गए। बचा पाकिस्तान जो गरीबी में डूबा हुआ है। अगर ये लोग अगर बहुत अच्छे से इन्होंने काम किया होता तो पाकिस्तान जो है ऐसे इतना डूबता नहीं। कुछ ज़रूरी है, थोड़ा बहुत का अंतर ज़रूर आता अगर ये गद्दार इस तरह के ना निकलते तो। खैर इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस्लाम के नक्शे कदम पे चलने की हिदायत दे, आमीन। नमाज और तिलावत की तौफीक अता फरमाए। मिलते किसी ऐसी एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।